आप इस तरह उछलते हो जब आपका एग्ज़ाम बहुत ही बढ़िया जाता है या सब कुछ आता है। लेकिन क्या आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम में कॉपियाँ किस प्रकार चेक होती हैं? जब आपकी कॉपियाँ चेक होती हैं तो ऐसा बहुत ही कम होता है कि एग्जामिनर आपके पूरी उत्तर पुस्तिका को ध्यान से पढ़े। हमने उन सज्जन से बात की जिनकी पुस्तकें आप पढ़ते हैं, वो बहुत बड़े राइटर हैं और बहुत सारी कॉपियाँ चेक करते हैं। हमने उनसे पूछा कि सर, आप जब कॉपी चेक करते हैं तो क्या पूरी उत्तर पुस्तिका को पढ़ते हैं? उनका जवाब बहुत ही इंटरेस्टिंग था। उन्होंने कहा, मैं उत्तर पुस्तिका जब ही पढ़ता हूँ जब किसी में दम हो कि मुझसे वो उत्तर पुस्तिका पढ़वा ले। ऐसा बहुत कम होता है कि कोई ऐसी उत्तर पुस्तिका मिले जो मुझे मजबूर कर दे कि मुझे वो पढ़ना ही चाहिए। तो हमने सर से पूछा, सर आप नंबर क्या अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो करके देते हो? तो सर ने हमसे कहा, परीक्षा के जो उत्तर है उनको चेक करना बहुत बड़ा झंझट वाला काम है। हम केवल उत्तर पुस्तिका के प्रथम दो पन्नों को ही पढ़ करके देख लेते हैं कि विद्यार्थी ने क्या लिखा होगा। हम उत्तर के प्रस्तुतिकरण को साथ ही साथ जो पैराग्राफ सजाया गया है और उसमें जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है उनको हाईलाइट किया गया है, साथ ही साथ उसमें किस तरह की राइटिंग को यूज़ किया गया है, इसी पर बल देते हैं। बहुत से विद्यार्थियों की राइटिंग बहुत ख़राब होती है, जिसके कारण उत्तर पुस्तिका को समझ पाना और पढ़ पाना बहुत ही कठिन होता है। इसीलिए हम डायग्राम, हाईलाइटेड बिंदु और मेन मेन पॉइंटों को देख करके ही उत्तर के नंबर साझा करते हैं या उसको प्रस्तुत करते हैं। उन्होंने अंत में कहा, जो चीज़ें हमने बताई है अगर विद्यार्थी उसका ध्यान रखते हैं और अगर ईश्वर बीच में नहीं आता तो उसको पास होने से कोई नहीं रोक सकता। तो विद्यार्थियों, यदि आपने भी प्रथम पृष्ठ पर अपने उत्तरों को सही तरीके से पेश किया है, डायग्राम बनाए हैं, पॉइंटों को हाईलाइट किया है और सब कुछ आपने अच्छे ढंग से लिखा है, चाहे आपने उत्तर अपने तरफ से लिखे हों, लेकिन अगर वो प्रश्न को संतुष्ट करते हैं तो आपको आसानी से पूरा नंबर मिल जाएगा और आपका रिजल्ट आते ही आप कुछ इस तरह से झूम उठोगे।